वेल्कम दोस्तों आज हम पढ़ेंगे जब ग्रूप से कोई व्यक्ति निकल जा इस तरह के प्रस्ण एवरेज में कैसा सॉल्व करते हैं देगे आज का जो कॉस्ष्ण है ऐसे स्थान आप 20 स्टुडेंट्स है उसकी एवरेज एज थी एवरेज एज स्थान सिन्टध्स है अब इस ट्वैंटी एवरेज़से बारा है अब इस ट्वैंटे में से एक मınaए जो बंदा है वो अपने ट्रांसफर कहीं किरा लेता है तो अब 19 बचती है इस 19 की एफरेज आयू में 0.2 की कमिया हो जाती है यानि यह जो है 0.2 की कमिया हो जाती है माइनस 0.2 की तो अब जो new है वो बनती है 11.8 यह question दिया हुआ है तो अब यह जो बंदा छोड़के यहां से यहां आया है minus 1 इस 20 में से एक बंदा छोड़के जो आप चला गया इस बंदे की आयू को पता करना है तो दोस्तों इस तरह के present को मैंने एक बर conceptually आपको समझाया है अपने पिछले वीडियो में तो उस वीडियो के जरूर आप देखें जिससे आपको जो concept है आपको समझ में आएगा फिर भी मैं इसमें कोशिश करता हूं कि एक बर फिर से बताऊं उस चीज को देखें इसमें दूस्तों कि 20 है तो इसको मैं मान लेता हूं कि 20 लोग हैं अब इसमें से क्या हुआ दिया हुआ कि 12 वर्स और सथा आयू है तो हम मान सकते हैं कि 12 जब और सथा आयू कि तो सब क्यूं बारा वर्स होगी बारा वर्स होगी अब इसमें से एक बंदा छोड़के चला जाता है तो जिससे क्या होगा कि 0.2 अब देखिए ध्यान है कि अगर मैं इसमें से कोई एक बंदा निकाल दू ये बारा वला तो क्या इसके एवरेज़ेज में परिवर्था नाएगा पुलने नहीं है कि by को बारा वरा सबके हैं कोई भी एक निकल लेगा तो आफबरेज बारा ही रएर आएगा है तो इसके जो बारा एवरेज़ेज इसका जो बारा क्या इसमें से क्या करने से इस बारा का जो आफ़रेज देश को घटाया जा सकता है तो देखिए अगर यह मान लीजिए अगर यह पचास होता बारा के जगा और इसको हम निकाल लेते हैं तो यह एवरेज इसकी घट जाती अब्यसली क्योंकि जादा एजवालों को निकालेंगे तो घट जाएगी ना जैसे अगर एक फैमिली में कि यह 5 यह कमाता है यह भी पांच कमाता है और यह भी पांच कमाता है चार बंदें तो इसकी आवरेज पांच ही होगी यह 5 इसकी जो average है अब मैं इसको निकाल दू तो इसकी average इस क्या होगी 5 होगी इसको निकाल दू तो भी 5 होगी लेकिन अगर एक बंदा है जो 50 कमाता था अब इसकी average तो कुछ हो जाएगी यह 100 कर दिता है ताकि calculation में जी होगी अब इसकी average age हो जाएगी 120 by 5 तो यह 24 पच्छे 120 देखिए 24 हो रही है अभी इसकी average age कितनी है 24 है लेकिन अगर मैं इस 100 को निकाल दू क्योंकि इसकी earning ज्यादा है 100 यह कमाता बाकि यह 55 कमाता है तो यह 100 वाला को निकाल दू तो इसकी average होके यह पांच पर आ जाएगी कहां 24 और कहां 5 तो जब ज्यादा एज वाला गुरूप से निकलता तो उसका जो average गिर जाती है इसी तरह देखिए यह बारा-बारा-बारा सबकी average हैं लेकिन question में क्या बोल रहा है कि इसकी average आयू जो है जिरो पॉंट्ट्टू की कमी आ रही है इसका मतलब ये हुआ कि अगर वो बारा का होता तो कोई कमी नहीं आती no कमी no change sorry यह no change होती अगर उसके उमर बारा बर्स होती तो average age में no change होती लेकिन चुकि हमारा 0.2 की कमी हो रही है इसका मतलब उस बंदे की उम्र जादा होगी 12 प्लस होगी तो 12 प्लस कितनी होगी तो 12 प्लस यह निकालने करिए हम फाइंड करते हैं कि जो 19 बंदे अब बचे अब कितने बचे 19 बचे और इन 19 में से सबकी 0.2 की कमी होगी 0.2 एज सबकी कम हो गई न एक बंदा चला गया तो अब 19 बचे एक दो ऐस तरह 19 बचे अब सबकी कितनी हो गई 11.98 11.98 यानि 0.2 0.2 0.2 सबका कमी हुआ टोटल 19 लोगों का कम हो गया उम्र तो यह उम्र जो कम हुआ है इसी का एज में एड होगा यह 19 इस तरह करेंगे इसको 19.0.2 अब यह इसको सॉल्व कर लेते हैं 12 प्लस 3.8 एक्वल टू 15.8 यह हमारा आंसर होगा तो दोस्तों सॉल्व करना है हमें बस इतना इतना लंबा मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए कि एक्शली होता किया है एवरेज में परिवर्तन कैसे होता है तो सॉल्व हम इस तरह करेंगे सिंप्ली आपको बारा यह जो एवरेज है यह डिफाइन करना है कि यह प्लस होगा यह माइनस होगा क्यूंकि हमारा देखिए ज्यादा है ज्यादा इसका होगा जो बाहर गया है इस वजह से यह प्लस होगा और कितने के कमी होई है तो 19 लोगों अब 20 थे अब एक चला गया तो बचा 19 ही बचा हमारे ग्रूप में तो 19 को मल्टिप्लाय करेंगे जितनी कमी होई है 0.2 की कमी हो रही है इतना एच हम लोगों में से घटा दे रहें यानि यह सारा इसके खाते में जाएगा जो छोड़के चला गया तो यह 15.8 हमारा आंसर होगा आशा करता हूं दोस्तो आपको यह थोड़ा समझ में आ रहा होगा अगर आप थोड़ा सभी बेसिक्स जानते होंगे पहले आपने वीडियो देखा होगा तो आपको यह समझ में आ जाएगा आप एक दो बार इसको देखिए अगर नहीं समझ में आता तो प्लिस कमेंट करें कमेंट किजिएगा तो समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है क्योंकि यह तो मैं जानता हूं मैं बना दे रहा हूं बट मेरा मकसद है कि जो एक्तम जीरो लेवल पर बैठा हुआ बनता है जीरो लेवल पर उसको यह समझ में आ जाए मेरा इस वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं कि मैं पैसे कमा हूं बस मेरा मकसर है कि जो डिप्राइब्ट लोग हैं उनको ये फ्री ऑफ कोस्ट उसको ये फायदा मिल सके और उसको सही धंग से वीडियो मिल सके सही कॉंसेप्ट के साथ में तो दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं